Hello guys, welcome to the channel RB fantasy seven. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एनबीए का जो सेकंड मैच होने वाला है, पोर्टलैंड ट्रेल ब्लेजर्स यानी POR versus Y Washington Wizards यानी डब्ल्यू एस के बीच में। तो दोनों टीम की अगर बात करूँ तो लास्ट मैच अपना थर्ड ऑफ यहाँ पर फरवरी के लिए थी और उस मैच में यहाँ पर पोर्टलैंड ट्रेल ब्लेजर ने यहाँ पर वाशिंगटन वाइजर को यहाँ पर एलेवन पॉइंट से हराया था। और उसी के साथ साथ अगर देखेंगे तो यहाँ पर पोर्टलैंड ट्रेल ब्लेजर थोड़ी सी यहाँ पर स्ट्रॉन्ग टीम है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले क्या कुछ रही थी लास्ट मैच की विनिंग आप देख सकते हैं। सेम टीम मैंने यहाँ पर अपने यहाँ पर telegram चैनल पर दी थी, उसी के साथ साथ मैंने बताया था मैच रिस्की है क्योंकि बहुत ज़्यादा चेंजेस हुए थे और उसी के साथ साथ मैंने बताया था मेरी इन्वेस्टमेंट जो है अबव एवरेज है। तो उसी के साथ साथ मैंने ये भी बताया था कि ये मैच अच्छा जाने वाला है। telegram चैनल पर मैंने इन्फॉर्म किया था और लगभग यहाँ पर फोर एक्स प्लस रिटर्न मिला था, जितने मैंने इन्वेस्ट किए थे उससे चार गुना मुझे यहाँ पर रिटर्न मिले थे। उसी के साथ साथ जेल में भी हमारा यहाँ पर अच्छा खासा रैंक आया था। तो वीडियो आगे बढ़ने से पहले यूट्यूब चैनल पे नहीं हो तो चेक करना, सब्सक्राइब किया है नहीं, अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और फाइनल टीम के लिए आप हमारे telegram चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको telegram चैनल की लिंक मिल जाएंगी, फाइनल टीम और उसके साथ साथ सारे अपडेट्स वहाँ पर ही मिलेंगे। अगर लिंक वर्क नहीं करती तो सीधा telegram पर सर्च करना at the rate R B fantasy seven, आपको वन क्लिक प्लस वाला यहाँ पर telegram चैनल मिल जाएगा। लेकिन telegram चैनल से ज्वाइन होने से पहले यहाँ पर यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कर देना। अगर इन दोनों टीम की अगर बात करूँ तो लास्ट मैचेस के वाइजर्स की अगर बात करूँ तो यहाँ पर नाइन विन और सेवनटीन लॉस और उसी के साथ साथ पोर्टलैंड एटीन विन और उसी के साथ साथ टेन लॉस। और यहाँ पर वाइजर्स की अगर बात करूँ तो वाइजर्स के जो मेन प्लेयर है तो वो इंजरी की वजह से यहाँ पर थोड़े से यहाँ पर आउट हो चुके हैं। और दोनों टीम यहाँ पर अच्छी खासी टीम है, स्ट्रॉन्ग टीम है। लास्ट मैच भी अच्छा खासा हुआ था, बस इलेवन पॉइंट से यहाँ पर विन किया था। सबसे पहले पोर्टलैंड की तरफ से डीलियाला आपको एज ए स्टार्टर देखने को मिलेंगे, जीटरेट एज से आपको एज ए स्टार्टर देखने को मिलेंगे। यहाँ से आपको ए सिम्पसन बेस्ट यहाँ पर बेंच प्लेयर मिलेंगे। सी मैकलम यहाँ से इंजरी की वजह से यहाँ पर आउट हो चुके हैं। उसी के साथ साथ सी एंटोनो आपको एज ए बेंच प्लेयर मिलेंगे, सबसे बेस्ट टाइम मिलता है। बाकी डिजॉन्स एज ए स्टार्टर खेलेंगे, Ian Little as a bench player खेलेंगे, आर कवरिस्टंग यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यस गिल आउट हो चुके हैं, उसी के साथ साथ जे कोलम्बिया से आउट हो चुके हैं। बाकी अगर यहाँ पर बात करूँ तो यहाँ पर ई कैंटर्स आपको यहाँ पर सेंटर से खेलते हुए दिखेंगे। ई कैंटर से यहाँ पर आपको रिबाउंड बहुत ज़्यादा देंगे। जो सेकंड मैच था तो सेकंड मैच में यहाँ पर ई कैंटर्स ने ट्वेंटी प्लस यहाँ पर रिबाउंड दिए थे, तो इनको ड्रॉप करना थोड़ा सा रिस्की है। बाकी यहाँ पर आर कोवरिंगस्टन और उसी जो जितने भी यहाँ पर स्टार्टर है इस टीम की तरफ से, पोर्टलैंड की तरफ से, सभी को अच्छा खासा टाइम मिलता है और सभी यहाँ पर बेस्ट अपना परफॉर्मेंस देते हैं और सभी यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बाकी अगर बात करूँ तो यहाँ पर आपको यहाँ पर बेंच से मिल जाएंगे यहाँ पर सी एंटोनो जो कि यहाँ पर क्रेडिट थोड़ा सा है, उसी के साथ साथ आपको यहाँ से ए सिम्पसन मिल जाएंगे। सिक्स क्रेडिट के प्लेयर है, सेकंड बेस्ट बेंच प्लेयर है। कभी कभी यहाँ पर आपको यहाँ पर सबसे ज़्यादा टाइम भी ए सिम्पसन यहाँ पर खेलते हुए दिखेंगे। बाकी यहाँ से आर आर वेब्स ब्रुक यहाँ पर एज ए स्टार्टर खेलेंगे। आई स्मिथ यहाँ से आउट हो चुके हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको बीबेल्स एज ए स्टार्टर देखने को मिलेंगे। उसी के साथ साथ आर्नेटो बेंच से खेलते हैं। जी एल में यहाँ पर ध्यान रखना जी एल्स पर। उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर बात करूँ ऑल फॉरवर्ड से जी मैथ्यूज स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर डिफेंसिव ज़्यादा खेलते हैं, टाइम भी कम मिलता है, इग्नोर कर सकते हो, जेल में ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ पर आर हेचिमोरा यहाँ पर एज ए स्टार्टर खेलेंगे, अच्छा खासा टाइम इनको मिलता है और यहाँ पर अच्छे खासे पॉइंट ये भी दे सकते हैं। यहाँ से डी बर्टन्स बेंच प्लेयर खेलेंगे, बेंच के सबसे यहाँ पर बेस्ट प्लेयर है इस टीम की तरफ से। अगर यहाँ पर बात करूँ तो टी ब्रायंट आज का मैच खेल सकते हैं और उसी के साथ साथ यम वैंगर, इनकी अगर बात करूँ तो लास्ट मैच में आज स्टार्टर खेले थे, बस तीन ही मिनट खेले थे, एक फाउल किया था और बाकी इनको यहाँ पर टाइम ही नहीं मिला था। और जो सेकंड मैच रहा था ये इनका बेस्ट रहा था, बाकी सेवन क्रेडिट का प्लेयर है, चाहे तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। और जो सेकंड मैच है एलिन यहाँ पर खेल रहे थे तो एलिन को अच्छा खासा टाइम मिला था, उसी के साथ साथ टी ब्रायंट सेंटर से मुझे लगता है आज के मैच यहाँ पर खेलने वाले हैं, तो यहाँ से यम वैंगर को यहाँ पर थोड़ा सा कम टाइम मिलेगा, तो यम वैंगर थोड़े से मुझे यहाँ पर रिस्की लग रहे। बाकी ये फाइव स्टार्टर आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। बिबेल्स इंपॉर्टेंट प्लेयर है, सबसे ज़्यादा पॉइंट शूट करते हैं। Are Brooks ten assist ten block each match यहाँ पर देते हैं। उसी के साथ साथ जी मैथ्यूज डिफेंसिव खेलते हैं, जीएल में ट्राई करना, बाकी स्मॉल लीग के लिए अवॉइड करना। आर एच मोरा स्मॉल स्मॉल लीग के लिए पंट पिक आपको यहाँ पर साबित हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये भी पॉइंट अच्छे खासे देते हैं और इनको टाइम भी यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर बेटर मिलता है। अगर लास्ट मैच का परफॉर्मेंस देखेंगे तो लास्ट मैच का जो परफॉर्मेंस रहा था तो लास्ट मैच में यहाँ पर आर ब्रुक्स देखिए यहाँ पर थर्टी नाइन मिनट खेले थे, उसी के साथ साथ twelve point ten plus rebound हर मैच में, टेन प्लस असिस्ट हर मैच में यहाँ पर देते। यहाँ पर भी देखिए यहाँ पर थर्टीन रिबाउंड और उसी के साथ साथ ट्वेल्व असिस्ट। जो सेकंड मैच रहा था तो यहाँ पर भी देखेंगे यहाँ पर रिबाउंड थर्टीन असिस्ट उसी के साथ साथ फिफ्टीन। तो यहाँ से अगर यहाँ पर आप कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर टेन असिस्ट के यहाँ पर टेन पॉइंट यहाँ पर फिफ्टीन पॉइंट यहाँ से हो जाते। तो यहाँ पर फिफ्टीन असिस्ट यहाँ पर इन्होंने दिए थे, मतलब यहाँ पर ट्वेंटी प्लस पॉइंट यहाँ से इन्होंने दिए थे। तो बेस्ट पिक आपको मिल जाएंगे आर वेबस्टो. उसी के साथ साथ यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग इग्नोर कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर मैनेजमेंट करने के लिए आपको आर वेबस्टो को यहाँ पर ड्रॉप करना पड़ रहा है, या तो किसी बड़े प्लेयर को आपको ड्रॉप करना पड़ रहा है, क्योंकि जब यहाँ पर DREAM11 टीम में फाइनल बताऊंगा तब आपको पता चल जाएगा। बाकी यहाँ पर बेस्ट पिक है, बहुत ज़्यादा लोग इग्नोर कर रहे हैं, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग में बीबिल्स यहाँ पर बेस्ट पिक मिल जाएंगे और बीबिल्स का सिलेक्शन परसेंटेज उसी के उनके हिसाब से ही है। बाकी बीबिल्स के अगर लास्ट मैच के अगर परफॉर्मेंस देखेंगे thirty seven minute ten assist इन्होंने भी किए थे, बाकी फोर रिबाउंड और ट्वेंटी फाइव पॉइंट। जो सेकंड मैच रहा था बीबिल्स का तो वहाँ पर भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा था। और जो हेड टू हेड मैच रहा था तो बीबीएल्स ने यहाँ पर हेड टू हेड मैच में थर्टी एट मिनट खेलकर थर्टी सेवन पॉइंट बने थे, two rebound four assist उसी के साथ साथ वन ब्लॉक। Are Westbrook की अगर बात करूँ तो थर्टी थ्री मिनट ये भी खेले थे, सेवनटीन पॉइंट ट्वेल्व रिबाउंड उसी के साथ साथ टेन असिस्ट तो इन्होंने भी किए थे। तो बेस्ट दोनों भी यहाँ पर पिक है। और अगर बात करूँ तो यहाँ पर बीबीएल्स आज के मैच में थोड़े से सेफ होने वाले हैं, उसी के साथ साथ आर वेबस्टो यहाँ पर थोड़े से यहाँ पर रिस्की होने वाले हैं। जब टीम बताऊंगा तब यहाँ पर डिटेल में आपको पता चल जाएगा। आर्नेटो बेंच से खेलते, जीएल में ट्राई कर सकते हो, टाइम अच्छा खासा मिला तो यहाँ पर ऑफेंसिव खेलते अच्छे खासे पॉइंट ये भी आपको दे देंगे। बाकी यहाँ से जी Matthews as as a starter खेलेंगे। अगर जी मैथ्यूज़ का यहाँ पर लास्ट मैच का अगर परफॉर्मेंस देखेंगे तो जी मैथ्यूज़ एज ए स्टार्टर खेलते हुए लास्ट मैच में खेले थे सेवनटीन मिनट एट पॉइंट उसी के साथ साथ वन रिबाउंड वन असिस्ट जो सेकंड मैच रहा था सेकंड मैच में आपको देख सकते हैं जी मैथ्यूज का परफॉर्मेंस टाइम कम मिला था, बाकी यहाँ पर डिफेंसिव ज़्यादा खेलते हैं, उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको मिल जाएंगे as a bench player D एविडिजिया ये भी यहाँ पर बेंच से खेलते हैं एट पॉइंट फाइव क्रेडिट के प्लेयर है टाइम यहाँ पर एवरेज मिलता है और परफॉर्मेंस भी एवरेज रहता है। लास्ट मैच में टाइम अच्छा खासा मिला था। ट्वेंटी वन मिनट खेले थे थ्री पॉइंट सेवन रिबाउंड उसी के साथ साथ टू असिस्ट वन स्टील जो सेकंड मैच रहा था, यहाँ पर भी यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट यहाँ पर भी मिले थे तो टाइम इनको अच्छा खासा मिलता है। बाकी यहाँ पर पॉइंट दे, थोड़े से यहाँ पर कम देते हैं क्योंकि यहाँ पर डिफेंसिव ज़्यादा खेलते हैं, यहाँ पर भी ट्वेंटी मिनट फाइव पॉइंट उसी के साथ साथ थ्री रिबाउंड तो चाहे तो आप ट्राई कर सकते हो एट पॉइंट फाइव क्रेडिट के प्लेयर है जीएल के लिए बेस्ट पिक मिल जाएंगे। जी मैथ्यूज तो यहाँ से यहाँ पर पूरी तरह से यहाँ पर फ्लॉप है। आर एच मेरा बहुत ज़्यादा लोग इग्नोर कर रहे हैं एज ए स्टार्टर आपको देखने को मिलेंगे यहाँ से। डी बार्टन्स की अगर बात करूँ तो डी बार्टन्स यहाँ पर एज ए बेंच प्लेयर खेलेंगे और बेंच से सबसे बेस्ट प्लेयर है। लास्ट मैच का डी बार्टन का सबसे बेस्ट गया था। थर्टी मिनट के लिए थे थर्टी फाइव पॉइंट उसी के साथ साथ three rebound one assist one block और वन स्टील उसी के साथ साथ आर एच उमरा की अगर बात करूँ तो यहाँ पर ट्वेंटी नाइन मिनट ये भी खेले थे। फोर्टीन पॉइंट उसी के साथ साथ फोर रिबाउंड उसी के साथ साथ थ्री असिस्ट और वन स्टील जो सेकंड मैच रहा था तो उस सेकंड मैच में आकर देखेंगे तो यहाँ पर डी बार्टन का परफॉर्मेंस उसी के साथ साथ यहाँ पर परफॉर्मेंस देख सकते हैं। आर चुमरा का तो बेस्ट परफॉर्मेंस यहाँ पर भी था नाइन रिबाउंड थ्री असिस्ट उसी के साथ साथ तीन स्टील किए थे और उसी के साथ साथ थर्टीन पॉइंट इन्होंने भी दिए थे। तो बेस्ट पिक यहाँ पर दोनों भी यहाँ पर मिल जाएंगे और दोनों यहाँ पर स्मॉल लीग में खास करके डी बर्टन्स ऑलमोस्ट आपके हंड्रेड परसेंट अपोनेंट के पास होने वाले उसी के साथ साथ टिब्राइंट आज का मैच खेल सकते एलिन लास्ट मैच खेले थे और उसी के साथ साथ यम वैगर एज ए स्टार्टर यहाँ से खेलेंगे बिलूप्स एज ए बेंच प्लेयर खेलेंगे। यम वैगर को लास्ट मैच में बहुत कम टाइम मिला था, बस यहाँ पर तीन मिनट ही मिले थे, एक फाउल किया था, बाद में उसको या उनको यहाँ पर आउट किया तो फिर चांस ही नहीं दिया था। बाकी आर्नेटो के परफॉर्मेंस अगर देखेंगे तो आर्नेटो का परफॉर्मेंस अच्छा खासा रहा है। बाकी एलिन लास्ट मैच में यहाँ पर खेले थे टेन एटीन मिनट खेले थे, उसी के साथ साथ ten point eight rebound one assist और उसी के साथ साथ वन ब्लॉक्स। बाकी सेकंड मैच की अगर बात करूँ तो यम वैगर बेस्ट टाइम मिला था, एलिन खेल नहीं रहे थे। बाकी यहाँ से आज का मैच एलिन खेल सकते हैं, उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको आरलूप्स भी यहाँ पर बेंच से बेस्ट पिक मिल जाएंगे और हो सकता है आज का मैच ट्रिब्राइंड भी यहाँ पर खेल सकते हो, तो ये अगर थोड़े से यहाँ पर रिस्की होने वाले। अगर यहाँ पर बात करूँगा यहाँ पर ब्लेजर की तरफ से, तो ब्लेजर की तरफ से डी आर बेस्ट यहाँ पर एस पी चॉइस आज के मैच में। डी एल आर के अगर बात करूँ तो एज स्टार्टर खेलेंगे। लास्ट मैच अगर इनके बारे में कहना तो यहाँ पर थर्टी एट मिनट खेले थे, forty three point four rebound six साथ साथ सिक्सटीन असिस्ट वन ब्लॉक और वन स्टील, तो सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस रहा था। बाकी जो हेड टू हेड मैच हुआ था लास्ट का, तो हेड टू हेड मैच में यहाँ पर थर्टी नाइन मिनट खेले थे, थर्टी टू पॉइंट उसी के साथ साथ टू रिबाउंड एट असिस्ट और वन ब्लॉक। इस टीम की तरफ से स्टार प्लेयर है, उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा पॉइंट इस टीम की तरफ से ब्लेजर की तरफ से सबसे ज़्यादा यही देने वाले हैं। और उसी के साथ साथ मस्ट है best S P P P choice है। उसी के साथ साथ जी ट्रेंट की अगर बात करूँ तो जी ट्रेंट एज ए स्टार्टर देखने को मिलेंगे। बाकी परफॉर्मेंस इनका भी बेस्ट रहता है। लास्ट मैच थर्टी फोर मिनट खेले थे ट्वेंटी थ्री पॉइंट उसी के साथ साथ टू रिबाउंड वन असिस्ट और वन स्टील। बाकी जो सेकंड मैच रहा था तो सेकंड मैच में भी इनको अगर देखेंगे तो टाइम यहाँ पर बेस्ट मिला था थर्टी नाइनटीन पॉइंट उसी के साथ साथ वन रिबाउंड फोर असिस्ट उसी के साथ साथ टू स्टील। तो बेस्ट प्लेयर आपको जी ट्रेंट यहाँ पर मिल जाएंगे। बाकी यहाँ से अगर बात करूँ तो सीमा कलाम आउट हो चुके हैं, ए सिम्पसन बेंच से खेलेंगे और बेंच से सेकंड बेस्ट प्लेयर है। ए सिम्पसन की बात करूँ तो लास्ट मैच ये खेले थे twenty five minute seven point उसी के साथ साथ टू रिबाउंड और थ्री असिस्ट। और जो सेकंड मैच रहा था तो सेकंड मैच में भी यहाँ पर ए सिम्पसन का परफॉर्मेंस देख सकते हैं, बेस्ट परफॉर्मेंस दिया था। एटीन मिनट खेले थे उसी के साथ साथ यहाँ पर फिफ्टीन पॉइंट टू रिबाउंड उसी के साथ साथ वन असिस्ट और वन स्टील। और जो हेड टू हेड मैच रहा था हेड टू हेड मैच में ए सिम्पसन थोड़े से यहाँ पर फ्लॉप गए थे, फोर्टीन मिनट खेले थे, थ्री पॉइंट टू रिबाउंड उसी के साथ साथ वन असिस्ट और उसी के साथ साथ सी एंटन ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया था। तो बेस्ट पिक मिल जाएंगे। आर हुड भी एज ए बेंच प्लेयर खेलेंगे, ये भी अच्छे खासे पिक है, जीएल में ट्राई कर सकते हो। बाकी ए सिम्पसन मुझे यहाँ पर थोड़े से यहाँ पर सेफ लग रहे हैं। बाकी अगर यहाँ से बात करूँ तो से एंथनी यहाँ से एज ए बेंच प्लेयर खेलेंगे, डिजॉन से यहाँ से स्टार्ट करेंगे, Ian Little as a bench player खेलेंगे। सी एंथनी यहाँ पर बेस्ट बेंच प्लेयर है, यन लिटल यहाँ पर पंट है, यहाँ पर बेंच प्लेयर है और डी जॉनसन स्टार्ट करेंगे। मस्ट है, थोड़ा सा क्रेडिट इनका कम है, ऑलमोस्ट यहाँ पर आपके हंड्रेड परसेंट अपोनेंट के पास होने वाले हैं। और परफॉर्मेंस भी बेस्ट रहता है, thirty two thirty two minute के लेते थर्टीन पॉइंट सेवन रिबाउंड सिक्स सात थ्री असिस्ट टू ब्लॉक और टू स्टील इन्होंने किए थे लास्ट मैच में। सी एंथनी ट्वेल्व क्रेडिट के प्लेयर है, एज अ बेंच प्लेयर खेलेंगे, ट्वेंटी मिनट खेले थे लास्ट मैच, उसी के साथ साथ twelve point three rebound one assist. Ian Little की बात करूँ तो क्रेडिट से और फोर पॉइंट फाइव क्रेडिट के प्लेयर है, फाइव मिनट खेले थे, कोई पॉइंट नहीं, कोई रिबाउंड नहीं और कुछ भी नहीं यहाँ पर, बस यहाँ पर खेले थे और उसी के साथ साथ यहाँ पर असिस्ट किया था। सी एंथनी का जो हेड टू हेड मैच रहा था तो उसमें यहाँ पर परफॉर्मेंस बेस्ट रहा था। उसी के साथ साथ अगर बात करूँगा तो बेस्ट प्लेयर है, बेंच से यहाँ पर अच्छा खासा टाइम इनको मिलता है। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको पॉइंट बहुत ज़्यादा देने वाले सी एंथनी टेन क्रेडिट के प्लेयर है। उसी के साथ साथ यहाँ पर थोड़े से मुझे यहाँ पर क्रेडिट से और भी लग रहे हैं क्योंकि इतने यहाँ पर क्रेडिट नहीं इनके ज़्यादा। बाकी बेंच से खेलेंगे, बेस्ट परफॉर्मेंस डी जॉन से यहाँ से मस्ट आए। उसी के साथ साथ are Covington as a starter खेलेंगे, यस गिल यहाँ से आउट हो चुके हैं, जेड कॉलिन यहाँ से आउट हो चुके हैं, आर कोविंगस्टन ही यहाँ से पावर फॉरवर्ड से आपको ब्लेजर्स की तरफ से यहाँ पर खेलने को दिखेंगे। और कोविंगस्टन का लास्ट मैच देखेंगे थर्टी प्लस मिनट खेले थे और लगभग ऑलमोस्ट यहाँ पर थर्टी एट मिनट खेले थे, ट्वेल्व पॉइंट एट रिबाउंड उसी के साथ साथ वन असिस्ट चार ब्लॉक और दो स्टील दिए थे। तो इससे बहुत ज़्यादा DREAM11 पॉइंट दिए थे ब्लॉक और स्टील से। बाकी सेकंड मैच में भी देखिए फाइव ब्लॉक यहाँ से भी पॉइंट कम दिए थे लेकिन ब्लॉक यहाँ पर भी फाइव ब्लॉक। और जो थर्ड मैच रहा था तो थर्ड मैच में भी यहाँ पर देख सकते हैं चार स्टील, तो स्टील और ब्लॉक बहुत बढ़िया करते हैं। ऑलमोस्ट यहाँ पर टू टू थ्री यहाँ पर स्टील और ब्लॉक देते हैं, मस्ट है। उसके साथ साथ यहाँ पर बेस्ट पिक मिल जाएंगे, स्टार्टर मिल जाएंगे, अच्छा खासा टाइम खेलते हैं, टेन क्रेडिट के प्लेयर है। ई कैंटर्स की अगर बात करूँ तो लास्ट मैच इनका एवरेज रहा था। बाकी जेन और क्या यहाँ से यहाँ पर आउट हो चुके हैं। बाकी ई कैंटर्स की अगर बात करूँ तो सेंटर से बेस्ट प्लेयर है, लास्ट मैच एवरेज रहा था लेकिन सेकंड मैच जो रहा था इनका यहाँ पर देखिए ट्वेंटी वन रिबाउंड, तो सबसे बेस्ट रिबाउंड दिए थे, उसके साथ साथ एट पॉइंट, उसके साथ साथ वन असिस्ट। और जो हेड टू हेड मैच रहा था तो हेड टू हेड मैच में भी यहाँ पर फिफ्टीन फिफ्टीन रिबाउंड, उसके साथ साथ फोर्टीन पॉइंट और दो स्टील किए थे तो इसलिए यहाँ पर मुझे यहाँ पर थोड़े से इंपॉर्टेंट लग रहे हैं क्योंकि यहाँ पर लास्ट मैच इनका बढ़िया नहीं गए। बाकी सेकंड मैच में हर मैच में ऑलमोस्ट यहाँ पर टेन रिबाउंड ही दे ही देते ई कैंडर्स और उसी के साथ साथ सेकंड मैच में तो बहुत तगड़े रिबाउंड देते और उसी के साथ साथ इनका हेड टू हेड परफॉर्मेंस भी बेस्ट रहा है। यहाँ पर भी हेड टू हेड परफॉर्मेंस में भी यहाँ पर फिफ्टीन पॉइंट उसी के साथ साथ फोर्टीन रिबाउंड इन्होंने दिए। तो बेस्ट पिक मिल जाएंगे थर्टीन क्रेडिट के प्लेयर है। ऑलमोस्ट यहाँ पर आपके भी हंड्रेड परसेंट अपोनेंट के पास रहने वाले हैं। अगर थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हो तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हो। स्मॉल लीग टीम में तो थोड़े से रिस्की, लेकिन जीएल में यहाँ पर आप ड्रॉप कर सकते हो। अगर यहाँ से बात करूँ तो D L R must है उसी के साथ साथ यहाँ पर G Trent as a starter खेलेंगे, अच्छे खासे पिक ये भी। बाकी आपको आर वेब स्ट्रोक दो टीम बताऊंगा, एक एक टीम होंगी आर वेब स्ट्रोक के साथ, उसी के साथ साथ जो सेकंड टीम होती होंगी वो होंगी बी बेल्स के साथ। बी बेल्स के साथ जो टीम होने वाली वो सेफ टीम होने वाली है, ऑलमोस्ट आपके हर हर अपोनेंट के पास ये टीम रहने वाली। बाकी आर वेब स्ट्रोक के अगर टीम की अगर बात करूँ तो यहाँ पर थोड़ी सी यहाँ पर इसकी टीम होने वाली। यहाँ से सबसे पहले सेफ टीम डी एल आर यहाँ से जी ट्रेंट एज ए स्टार्टर करेंगे, बी बेल्स यहाँ से मस्ट आवे, इसी के साथ साथ ए सिम्पसन चाहे तो जेल में ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ से आपको मिल जाएंगे डी जॉनसन, उसी के साथ साथ यहाँ पर डी बर्टन हम बैंसी खेलेंगे, बेस्ट टाइम मिलता है। उसी के साथ साथ लास्ट मैच इनका बढ़िया गया था, थर्टी पॉइंट इन्होंने बैंसी दिए थे डी बर्टन्स ने। उसी के साथ साथ आर कोविंगटन मस्ट आवे ई केंटर से यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। बाकी यहाँ से यम वैगर को यहाँ पर पिक कर सकते हो और या फिर आप पिक कर सकते हो आर लुप्स को यहाँ से, दोनों भी यहाँ पर अच्छे खासे पिक आपको यहाँ से दिखाई देंगे। बाकी यहाँ से अगर बात करूँ तो जी मैथ्यूज स्टार्ट करते हैं, उसी के साथ साथ यहाँ पर एवरेज परफॉर्मेंस है, इतना बेस्ट परफॉर्मेंस इनका नहीं है। तो ये हुई कॉमन टीम। और जो यहाँ पर एट, एट प्लेयर होने वाला है वो सबसे यहाँ पर मैच डिसाइड करने वाला होगा, होने वाला है। यम वैंगर को यहाँ पर आप पिक कर सकते हो। लास्ट मैच बस तीन ही मिनट खेले थे, बाकी आज के मैच में पता नहीं कितने मिनट खेलेंगे क्योंकि एलिन को अच्छा खासा टाइम मिला तो यम वैंगर को थोड़ा सा कम टाइम मिलेगा। और यम वैंगर लास्ट मैच में बस तीन ही मिनट खेले थे, इसलिए मुझे यहाँ पर थोड़े से रिस्की लग रही। बाकी ये टीम हुई डी एल आर और उसी के साथ साथ बी बेल्स के साथ। अगर यहाँ पर थोड़ा सा आपको यहाँ पर रिस्की जाना है, ये सेफ्टी में ऑलमोस्ट यहाँ पर आपके जितने भी कंट्रीज ज्वाइन करने वाले ऑलमोस्ट यहाँ पर थोड़ी सी यहाँ पर मुझे क्लास टीम दिखाई दे रही है। बाकी हमारी जो सेकंड थोड़ी सी यहाँ पर रिस्की वाली टीम है उस टीम में हम यहाँ पर ड्रॉप करने वाले हैं बी बेल्स को, उसी के साथ साथ आर वेब स्ट्रोक को लेने वाले हैं क्योंकि यहाँ पर ये हर मैच में यहाँ पर टेन असिस्ट टेन रिबाउंड हर मैच में देते हैं। बाकी यहाँ से जी ट्रेंट को भी ड्रॉप करना पड़ेगा क्योंकि फोर प्लेयर बेजर के आप यहाँ पर फाइव से ज़्यादा यहाँ पर प्लेयर ले नहीं सकते, क्योंकि यहाँ पर अगर यहाँ पर इनको यहाँ पर लेना है तो फिर यहाँ पर आपको यहाँ पर आर्निटो को लेना पड़ेगा जो कि यहाँ पर मैच से खेलेंगे। परफॉर्मेंस इनका एवरेज रहता है। बाकी अगर यहाँ पर आप जी ट्रेंड को यहाँ पर ड्रॉप करते हो तो यहाँ पर आपको ए सिम्पसन मिल जाएंगे, उसी के साथ साथ यहाँ से आपको आर हैचमुरा मिल जाएंगे जो कि यहाँ पर एज ए स्टार्टर खेलते हैं, ट्वेल्व क्रेडिट के प्लेयर है, टाइम अच्छा खासा इनको मिलता है। बाकी ये चेंजेस आप कर सकते हो। ये थोड़ी सी यहाँ पर रिस्की कॉम्बिनेशन है। यहाँ पर हमने ड्रॉप किया हुआ है यम वैंगर को, जो कि अनप्रेडिक्टेबल है, टाइम कितना मिलेगा पता नहीं। एलिम को अच्छा खासा टाइम मिला तो यम वैंगर को टाइम नहीं मिलेगा और हो सकता है आज के मैच में टी ब्रायंट भी खेलेंगे तो फिर फिर यहाँ पर यम वैंगर को यहाँ पर बहुत ज़्यादा कम टाइम मिलने वाला है। टी ब्रायंट भी अगर खेल जाते तो, क्योंकि यहाँ पर सेंटर से खेलते हैं तीनों भी प्लेयर और तीनों भी प्लेयर में अगर यहाँ पर सेंटर से खेलते हो तो टाइम का यहाँ पर डिवाइडेशन होने वाला है। बाकी ये सेकंड जो टीम है तो थोड़ी सी यहाँ पर रिस्की टीम है। बाकी इस टीम में यहाँ पर हमारा रिस्क बस एक ही प्लेयर पर है, वो प्लेयर है हमारा जी ट्रेंट। उसी के साथ साथ आप यहाँ पर बीबेल्स जो कि यहाँ पर इनको इन पर रिस्क ले रहे हो, लेकिन बीबेल्स की जगह पर आप are x to दे रहे हो जो कि आपको अच्छे खासे पॉइंट देने वाले, रिबाउंड असिस्ट और उसी के साथ साथ कुछ यहाँ पर पॉइंट से भी शूट करने वाले, स्टील और ब्लॉक दे दिए तो फिर यहाँ पर बेस्ट टीम ये भी बन जाएंगी। बाकी यहाँ से आप S P no doubt best S P choice D L L R, उसी के साथ साथ R Westbrook best P P choice इस मैच में। जी एल में रोटेट कर सकते हो, लेकिन स्मॉल लीग के लिए यहाँ पर सबसे सेफ यहाँ पर S P choice D L L R, उसी के साथ साथ are Westbrook यहाँ पर बेस्ट पी पी चॉइस है, सेफ टीम और उसी के साथ साथ रिस्की टीम मैंने यहाँ पर बता दी। बाकी ये ये थोड़ी सी यहाँ पर रिस्की टीम है, सेफ टीम मैंने जो बताई वो आप यहाँ पर चाहे तो यहाँ पर सेव कर सकते हो। बाकी फाइनल जो भी टीम होंगी टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा। तो I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा, उसी के साथ साथ आपने लाइक और सब्सक्राइब किया होगा, नहीं किया तो कर दो यार सब्सक्राइब। उसी के साथ साथ टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन नहीं हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगी।